फ्रेंड्स, कल मध्य प्रदेश शिक्षक भर्ती अभ्यर्थियों के लिए बहुत अच्छी खबर थी और वो खबर थी कि जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन रुका हुआ था, रुक गया था, वो दोबारा से शुरू होगा जून के सेकंड वीक से। तो इसी से संबंधित न्यूज़ आई है पत्रिका में, तो हम वो खबर देख लेते हैं। जून के दूसरे हफ्ते से चयनित शिक्षकों का होगा सत्यापन। स्कूल शिक्षा विभाग की शिक्षक पात्रता परीक्षा में चयनित अभ्यर्थियों के दस्तावेज सत्यापन की रुकी हुई प्रक्रिया जून के दूसरे सप्ताह से फिर शुरू होगी। इसी के साथ आदिम जाति कल्याण विभाग ने भी जून के दूसरे सप्ताह से दस्तावेज सत्यापन की प्रक्रिया शुरू करने की घोषणा की है। इससे पहले उच्च माध्यमिक और माध्यमिक शिक्षकों की सीधी भर्ती के शेष चयनित अभ्यर्थियों के दस्तावेज सत्यापन को 20 मई तक स्थगित किया गया था। तो ये जो सत्यापन का काम था जो वो एक अप्रैल से शुरू हुआ था और फिर क्योंकि कोरोना के संक्रमण की दूसरी लहर बहुत ज़्यादा उसने स्थिति गंभीर कर दी थी, जिस वजह से ये सत्यापन कार्य को रोकना पड़ा था। जहाँ तक डीपीआई शिक्षक भर्ती वर्ग एक की बात करें तो उसमें बहुत ही कम कैंडिडेट्स बचे हैं जिनका सत्यापन होना है, तो ये एक दो दिन की प्रक्रिया है। और वर्ग दो का अभी शुरुआत हुई नहीं थी, तो उनका सभी का वेरिफिकेशन होना है। और आदिम जाति कल्याण विभाग ने भी इसकी सूचना डाल दी थी एमपी ऑनलाइन पोर्टल पर कल, तो उनके वर्ग एक वर्ग दो ये दोनों वर्गों की डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन प्रक्रिया होना है। ये सारी प्रक्रियाएं होंगी जून के सेकेंड वीक से। तो इससे संबंधित शेड्यूल, कंप्लीट शेड्यूल कि किसका कहाँ पर, किसको कहाँ पर जाना है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, वो संबंधित लिस्ट जहाँ तक मेरा अनुमान है जून के फर्स्ट वीक में या मई के एंड तक आ जाना चाहिए। तो आप एमपी ऑनलाइन पोर्टल को रेगुलरली विजिट करें, अपडेट्स मिलती रहेंगी। इसके अलावा मैं तो आपको वीडियो के थ्रू आपको सूचित कर ही दूंगा। तो उम्मीद करते हैं कि ये सब जल्दी होगा और कंप्लीट प्रक्रिया हो जाएगी जून में, और फिर उसके बाद बहुत जल्द ही नियुक्ति की कार्रवाई फॉर्मेलिटीज़ होंगी। तो फ्रेंड्स, यही न्यूज़ थी आपके लिए और हम जल्द मिलते हैं अगली किसी अपडेट के साथ। तब तक take care, thank you so.